आप सभी को विरुथनी एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को विरुथनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। आज के दिन व्रत रखने और विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा करने से उपासक के सभी कष्टों का निवारण हो जाता है। इसके साथ ही भगवान की कृपा हमेशा उस जातक पर बनी रहती है। ऐसी मान्यता है कि विरुथनी एकादशी के को, के महत्व को भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को बताया था। साथ ही कहा जाता है कि जो व्यक्ति इस व्रत को व्रत करता है और इसके निमित्त पूजा करता है तो एकादशी की कथा का पाठ करता है, उसके सभी पापों का शमन भी हो जाता है। तो ये है विरुथनी एकादशी। तो आप भी आज के दिन व्रत रखें और आज के दिन भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा आराधना जरूर करें। बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं आज के दैनिक राशिफल पर। 4 मई शनिवार का दिन है। विक्रम संवत 2081 चल रहा है। वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि आज है, जो कि रात्रि ग्यारह बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद द्वादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि रात्रि आठ बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज कुंभ राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। वैधृति योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुली काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड सुबह छः बजे से लेकर सात बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय सुबह नौ बजे से लेकर दस बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशाशूल आज पूर्व दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो उड़द खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं सीधा आज के दैनिक राशिफल पर। आज चूंकि विरुथनी एकादशी है, इसीलिए आज के दिन किए जाने वाले विशेष उपायों के बारे में मैं आपको बताऊंगी, जिन्हें आपको अपनी राशि के अनुसार करना है। तो इन उपायों को जानने के लिए आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रह सकते हैं। साथ ही यदि आप अपनी जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने फ्यूचर से संबंधित प्रश्नों के उत्तर प्राप्त कर अपनी जिज्ञासाओं को शांत करना चाहते हैं तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और शुरुआत करते हैं आज के दैनिक राशिफल की। और शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आकस्मिक धन लाभ की परिस्थितियों को आपके जीवन में बढ़ाएगा। आज के दिन आपके काम फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। सर्कल और लेवल आज के दिन बढ़ सकता है। कुछ नए मित्र भी आज के जीवन आज आपके जीवन में जुड़ते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन वर्क प्लेस पर कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी मिलने के पूर्ण योग बनेंगे। आज आपको श्री हरि की पूजा आराधना करनी चाहिए तथा खाने पीने का आज के दिन विशेष रूप से ध्यान रखें। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए काम में कुछ मुश्किलें ला सकता है। अपने काम को थोड़ा सा डेडिकेशन से और सुचारू रूप से करने का प्रयास करें। आज के दिन यात्राएं करते समय भी सावधानी रखें। पिता के स्वास्थ्य को लेकर भी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है, परंतु आज के दिन अगर आप अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस बनाए रखेंगे और परेशान नहीं होंगे तो सभी कार्यों में आ रही बाधाएं धीरे धीरे समाप्त होती हुई दिखाई देगी। इसीलिए आज आपको अपने आत्मविश्वास को बनाए रखना है। आज के दिन सुबह के समय स्नान आदि के बाद में साफ कपड़े पहनकर तुलसी के पौधे की जड़ को छूकर प्रणाम करें। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आज के दिन आपका कोई विशेष कार्य संपन्न होगा, परंतु आध्यात्मिक कार्यों में आज आपका मन अधिक लगेगा। धर्म कर्म के कार्यों से जुड़ेंगे। समाज सेवा जैसे कार्यों से आप मानसिक शांति को अपने अंदर जागृत करेंगे और उसे बढ़ाने का प्रयास करेंगे। आज के दिन मित्रों का भी आपको पूरा साथ मिलेगा। आज के दिन सुबह स्नान आदि के बाद भगवान विष्णु को प्रणाम करें, आसन बिछाकर बैठ जाएं और ओम नमो भगवते नारायणाय नमः मंत्र का 108 बार जाप जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन यात्राएं करने से आपको बचना चाहिए। ससुराल वालों से किसी बात को लेकर बहस हो सकती है, उनसे शांति से अपने मुद्दों को सुलझाने का प्रयास करें। आज के दिन आप कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचें। आज के दिन आपको रिस्की कामों में भी हाथ नहीं डालना चाहिए और थोड़ा सा जानवरों से सावधान होकर चलें। गुड़ और चने की दाल का भगवान को भोग लगाएं। बाद में प्रसाद के रूप में गुड़ और चना सब में बांट दें और स्वयं भी ग्रहण करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं सिंह राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए थोड़ा सा टफ रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन में किसी बात को लेकर झगड़ा हो सकता है, लाइफ पार्टनर पर आप नाराज हो सकते हैं। थोड़ा सा अपनी नाराजगी को साइड में रखकर बातचीत का रास्ता जरूर निकालें, वरना वाद विवाद की स्थितियां बढ़ सकती है। वही हाल प्रोफेशनल लाइफ में रहेगा। थोड़ा सा आपको धैर्य बनाए रखना पड़ेगा। बॉस से किसी बात को लेकर डांट सुनने को मिल सकती है। व्यापारिक वर्ग आज के दिन रूटीन के कार्यों को ही पूर्ण करने का प्रयास करें। आज के दिन भगवान विष्णु की पूजा के समय दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर रखें। पूजा समाप्त होने के पश्चात उनके चरणों में चरणों का आशीर्वाद लेकर शंख में भरे गंगा जल को स्वयं प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आप अपने विरोधियों से थोड़ा सा बचकर चलें तो आपके लिए बेहतर रहेगा, क्योंकि विरोधियों से सावधान होकर चलेंगे तभी आज के दिन आप सफलता हासिल करेंगे। यात्राएं करते समय आपको सावधानी रखनी पड़ेगी। कोई भी कार्य करने से पहले उस कार्य को योजनाबद्ध तरीके से आपको पहले देखना पड़ेगा, उसके बाद ही आप उस कार्य को पूर्ण करें। आज के दिन भगवान विष्णु की पूजा के समय दक्षिणावर्ती शंख में गंगा जल आपको भरकर रखना है और पूजा के पश्चात इस पूरे जल को उस जल से घर में छिड़काव कर दें, जिससे सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह आपके घर में होगा और नेगेटिविटी खत्म हो जाएगी। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन करियर में आ रही दिक्कतें और परेशानियां दूर हो जाएगी। आज के दिन आप जो भी कार्य करेंगे उसके दूरगामी और सकारात्मक परिणाम भी आपको प्राप्त होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन कोई भी कार्य को जल्दबाजी में आपको नहीं करना चाहिए। आज के दिन आपके घर में मेहमान आ सकते हैं, जिससे घर का वातावरण थोड़ा सा हेल्दी होता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन भगवान विष्णु की पूजा के समय एक थाली में थोड़ा सा आटा, दो आलू, थोड़ा सा नमक, एक कटोरी में चावल रख लें। बाद में इन सब चीज़ों को किसी ब्राह्मण के घर दे आए। आपका शुभ रंग रहेगा सफ़ेद, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर।
आपकी राशि से चतुर्थ भाव में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए थोड़ा सा टफ रहने वाला है। किसान वर्ग खेतीबाड़ी में स्ट्रगल करेंगे, वहीं पशुपालन और दूध डेयरी से संबंधित जो भी व्यापारी हैं उनको मुश्किलों का सामना आज के दिन अपने व्यापार में करना पड़ सकता है। धैर्य बनाए रखें, बड़े नुकसान से बचने के लिए नए कार्य की शुरुआत नहीं करें। जो रूटीन में काम कर रहे हैं उन्हीं को ध्यान से करने का प्रयास करें। आज के दिन माँ से बहस हो सकती है, उनसे वाद विवाद की स्थितियों में ना पड़े, वरना आप भी परेशान होंगे और आपकी माता का दिल भी दुखी होगा। इसीलिए आज के दिन आपको अपनी माँ को हर्ट नहीं करना चाहिए। आज के दिन सामाजिक कार्यक्रमों में आप अपने परिवार के साथ भागीदारी ले सकते हैं। आज के दिन भगवान विष्णु के सामने घी का दीपक जलाएं, साथ ही भगवान विष्णु को लड्डुओं का भोग लगाएं। भोग लगाने के पश्चात लड्डुओं का प्रसाद स्वयं ग्रहण करें और बाकी छोटे बच्चों में बांट दें। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके पराक्रम को बढ़ाएगा, आपकी इनर स्ट्रेंथ को बढ़ाएगा। आज के दिन आपके शत्रुओं के सामने आपको थोड़ा सा मुंह की खानी पड़ेगी, यानी आपके शत्रु आप पर प्रबल होने का प्रयास करेंगे, परंतु आपको अपने मनोबल को बनाए रखना है। धैर्य के साथ उनके साथ डील करेंगे तो जल्द ही वे परास्त होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन आप हॉबी से रिलेटेड कार्यों से अपने आप को हील करने का प्रयास करेंगे। आपको भगवान को एक गोला सूखा नारियल अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गोल्डन, शुभ अंक रहेगा छः। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन धन धान्य से आपको परिपूर्ण करेगा। कुटुंब में आज के दिन आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। आज के दिन आपकी सजगता से नुकसान की स्थितियां टल जाएगी। आज के दिन परिवार में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा भी रखी जा सकती है। आज के दिन भगवान विष्णु के मंदिर में जाकर शहद की शीशी दान करें और भगवान के आगे घी का दीपक जलाकर ओम नमो नारायणाय नमः मंत्र का ग्यारह बार जाप जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आपकी खुद की राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आपको शांत रहना पड़ेगा। वर्क प्लेस पर कुछ कठिनाइयां आपके सामने दिखाई देगी, परंतु धैर्य के साथ अगर आप इन कठिनाइयों को पार करेंगे तो डेफिनेटली सफलता आपके कदम चूमेगी। आज के दिन सामाजिक कार्यक्रमों में भी आपको शांत रहकर भागीदारी दिखानी होगी। आध्यात्मिक कार्यों से आप अपने मन को शांत रखने का प्रयास करेंगे। इस दिन कम से कम एक बार तुलसी के पौधे की पूजा जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं मीन राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी डिसीजन जल्दबाजी में न लें, इसका नुकसान बड़ा उठाना पड़ सकता है। आज के दिन रिस्की कामों को करने से बचें, किसी के बहकावे में ना आए। खुद की बुद्धि और विवेक का इस्तेमाल करेंगे तभी आप अपने सभी कार्यों को सजगता से पूर्ण कर पाएंगे। आज के दिन भगवान विष्णु को दो हल्दी की गांठ अर्पित करें। बाद में इन हल्दी की गांठ को वहां उठाकर पानी की सहायता से घिसकर एक कटोरी में रख लें और प्रतिदिन सुबह स्नान करने के बाद उस हल्दी का टीका परिवार के सभी सदस्यों को लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा आठ। तो ये है चार मई शनिवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।